हेलो साथियों, एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने चैनल SR JAJORIYA पर स्वागत है। आज हम डिस्कस करेंगे सिंथेसिस ऑफ सेंटेंसेस। सिंथेसिस क्या होता है? दो या दो से अधिक Simple सेंटेंस को मिलाकर के एक Simple, Compound या Complex सेंटेंस बनाने की प्रक्रिया को ही हम सिंथेसिस कहते हैं। अब देखिए, सिंथेसिस को जानने के लिए आपको Simple, Compound, Complex और मिक्स सेंटेंस क्या होते हैं ये आपको आना चाहिए, और इसके ऊपर मैंने अलग से वीडियो बना रखा है, आप यहाँ क्लिक करके देख सकते हैं। अब इस एक ही वीडियो में हम जानेंगे कि दो या दो से अधिक Simple सेंटेंस को मिलाकर के कैसे हम उसे Simple सेंटेंस में बना दें, या फिर उसको कैसे Compound में बना दें और कैसे हम उसको Complex में चेंज कर दें। तो एक ही वीडियो में ये पूरा कॉन्सेप्ट है, आप इसे ध्यान से देखें, आखिरी तक देखें, आपके एग्जाम में पूरे में से पूरे नंबर आएंगे। इन सब पर डिटेल में सेपरेट वीडियो भी बने हुए हैं, आप चाहे तो playlist में जाके देख सकते हैं। सबसे पहले हम लेते हैं synthesis of simple sentence. Simple sentence का किस प्रकार से हम सिंथेसिस करेंगे। देखिए, एक चीज समझ लीजिए, Simple सेंटेंस में क्या है, एक फाइनाइट वर्ब होती है। कहने का मतलब एक सब्जेक्ट और उस सब्जेक्ट की एक वर्ब होती है जिसे हम फाइनाइट वर्ब कहते हैं। तो फिर जब आप दो या दो से अधिक Simple सेंटेंस को मिला करके एक Simple सेंटेंस बनाओगे तो उसमें भी एक ही फाइनाइट वर्ब होनी चाहिए, यानी एक सब्जेक्ट और एक फाइनाइट वर्ब होनी चाहिए। अगर आपने ऐसा किया है तो फिर आपने वो जो सिंथेसिस किया है वो आपका सही है। अब देखिए, दो या दो से अधिक Simple सेंटेंस को जोड़ करके एक नया हम Simple सेंटेंस बनाते हैं, उसके कई तरीके हैं। ये तरीके मैंने यहाँ पे लिखे हुए हैं, एक के बाद हम एक एक देखेंगे और आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। Simple सेंटेंस बनाने के लिए सबसे पहले हम देखते हैं पार्टिसिपल का यूज किस प्रकार से किया जाता है। अब कब किया जाता है पार्टिसिपल का यूज, ये भी देख लीजिए। जब सेंटेंस हमारे जो दो Simple सेंटेंस है दोनों में सब्जेक्ट एक ही हो या फिर वो सब्जेक्ट का कोई कॉमन फैक्टर हो। दूसरी बात, जब एक कार्य दूसरे के बाद हो, ठीक है, जो कार्य पहले होगा उसे आप पार्टिसिपल में बदल देंगे और बाद वाले कार्य में आपकी फाइनाइट वर्ब रहेगी। क्लियर है? तो चलिए पार्टिसिपल में भी हम सबसे पहले देखते हैं प्रेजेंट पार्टिसिपल। प्रेजेंट पार्टिसिपल क्या होता है? वर्ब प्लस आईएनजी, ये फॉर्म प्रेजेंट पार्टिसिपल कहलाती है। अब देखिए, इसमें भी हम सबसे पहले लेते हैं, जब एक सेंटेंस में इज, एम, आर या वाज वर का यूज हो तो इनके स्थान पर हम बीइंग का यूज करेंगे। तो बीइंग क्या है? प्रेजेंट पार्टिसिपल हो गया, यानी वर्ब प्लस आईएनजी, यानी बीई प्लस आईएनजी बीइंग हो गया। क्लियर है? देखिए इसको, ही इज वेरी वीक, वह बहुत कमजोर है, और ही कांट रन, वह दौड़ नहीं सकता। यहाँ इज आया है, इसके अलावा और कोई वर्ब नहीं है, तो आप इसको आप बीइंग में कन्वर्ट करके आप एक Simple सेंटेंस बना सकते हो। एक Simple सेंटेंस ये है, दूसरा ये है। चलिए चेक कर लेते हैं। एक ये रहा इसमें सब्जेक्ट और एक इसकी वर्ब, ये सब्जेक्ट और ये इसकी वर्ब, तो क्या है, दोनों Simple सेंटेंस है।
अब देखिए, आप इसको बीइंग में बना दो बीइंग, इसके बाद वैसे वैसे लिख दो बीइंग वेरी वीक, फिर कॉमा लगाओ, he can't run, he can't run, कमजोर होने के कारण वह दौड़ नहीं सकता। चलिए, हमने दो Simple Sentence मिला करके एक Simple Sentence बनाया है, तो इसको चेक कर लेते हैं कि यह Simple Sentence है या नहीं है। देखिए, एक सब्जेक्ट है यहाँ और एक उसकी वर्ब है, क्लियर है। अब ये क्या है भाई, ये तो देखिए इसके बारे में एक्स्ट्रा आइडिया दिया हुआ है, क्लियर है। तो यहाँ ये जो है पार्टिसिपल के द्वारा हमने ये Simple Sentence बना दिया है, क्लियर कॉन्सेप्ट। दूसरा क्या है, जब एक ही व्यक्ति दो कार्य करता है और दूसरा कार्य पहले के तुरंत बाद, यानी फास्टनेस हो, पहला कार्य होते ही दूसरा कार्य होता है तुरंत। ही सॉ ए लॉयन, उसने एक शेर देखा। ही रैन अवे, वह भाग गया। पहला कार्य क्या था, शेर देखा, और शेर देखते ही वह भाग गया, तो दूसरा कार्य हमारा कैसा हुआ, तुरंत हुआ। तो जो पहला कार्य है उसकी जो हमारी वर्ब है उसको आप पार्टिसिपल में चेंज कर दोगे, क्लियर है। जो कार्य पहले हुआ उसकी वर्ब को आप पार्टिसिपल में चेंज करोगे, यानी प्रेजेंट पार्टिसिपल में। तो सा है, सा की फर्स्ट फॉर्म होती है सी, तो आप सीइंग कर दोगे, सीइंग ए लॉयन। देखिए सीइंग ए लॉयन, फिर अगला भाग ही रैन अवे, शेर को देखकर वह भाग गया। तो हमारा ये सेंटेंस बन गया। अब दो Simple Sentence को मिला करके एक Simple Sentence, एक सब्जेक्ट है और एक वर्ब है, क्लियर है। ये तो एक आइडिया है, यहाँ कोई सब्जेक्ट वर्ब नहीं है, क्लियर है। नेक्स्ट हम लेते हैं परफेक्ट पार्टिसिपल का यूज करके। परफेक्ट पार्टिसिपल क्या होता है, हैविंग प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म। जब एक ही व्यक्ति दो कार्य करता है लेकिन दूसरा कार्य पहले के बाद होता है, कंडीशन वही है, लेकिन यह फास्टनेस नहीं है कि पहले कार्य होने के बाद दूसरा कार्य आराम से होता है या कोई जल्दबाजी नहीं होती। देखिए ही फिनिश हिज वर्क, उसने अपना कार्य पूरा किया। ही वेंट टू मार्केट, वह बाजार गया। तो उसने अपना कार्य पूरा किया आराम से, करने के बाद फिर वो आराम से बाजार गया, यानी यहाँ कोई जल्दबाजी नहीं है कि काम करते ही तुरंत बाजार गया, ठीक है। अगर तुरंत होता तब हम यूज क्या करते, प्रेजेंट पार्टिसिपल। तो यहाँ कैसे करोगे आप, हैविंग प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म। पहले कार्य क्या हुआ, उसने अपना काम पूरा किया, तो इसकी वर्ब को आप बनाओगे यहाँ having finish, verb plus third form, ठीक है। नेक्स्ट पार्ट क्या है, हिज वर्क, फिर ये नेक्स्ट जो हमारा Simple Sentence था, ही वेंट टू मार्केट, अपना काम पूरा करके वह बाजार गया। यहाँ भी एक सब्जेक्ट है, एक वर्ब है, क्लियर है। तो ये Simple Sentence हुआ हमारा। तीसरा है पास्ट पार्टिसिपल का यूज करके, और पास्ट पार्टिसिपल क्या होती है, वर्ब की थर्ड फॉर्म। पास्ट पार्टिसिपल को एडजेक्टिव की तरह प्रयोग करके हम Simple Sentence बनाते हैं।
I found my mobile, मुझे मेरा मोबाइल मिल गया। इट वाज लॉस्ट, ये खो गया था। देखिए दो Simple sentence है। अब आप इसको बनाइए पार्ट पार्टिसिपल का यूज करके Simple सेंटेंस में। आप ऐसे बना दोगे आई फाउंड माई, ये वर्ब यहाँ ले लोगे लॉस्ट मोबाइल, मेरा, मुझे मेरा खोया हुआ मोबाइल मिल गया। तो यहाँ लॉस्ट जो है किसका कार्य कर रहा है, एडजेक्टिव का। ये मोबाइल नाउन है, इसकी विशेषता बता रहा है कि कौन सा खोया हुआ, ठीक है। तो ये लॉस्ट क्या हो गया, एडजेक्टिव। जो ये हमारी वर्ब थी इसको हमने क्या बना दिया यहाँ पे, एडजेक्टिव बना दिया। इस तरह से आप पास्ट पार्टिसिपल का यूज करके भी आप Simple सेंटेंस बना सकते हो। देखिए एक सब्जेक्ट है और एक वर्ब है। अब ये वर्ब नहीं है, ये तो आपका एडजेक्टिव हो गया यहाँ पे। नेक्स्ट है नॉमिनेटिव एब्सोल्यूट का यूज करके। क्या होता है नॉमिनेटिव एब्सोल्यूट? इसमें सब्जेक्ट के बाद हैविंग प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज किया जाता है, और यदि ये पैसिव वॉइस में है तो हैविंग बीन प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज किया जाता है। जब दोनों सेंटेंस में सब्जेक्ट अलग-अलग हो और दूसरा कार्य पहले के बाद हो। देखिए यहाँ सब्जेक्ट दोनों अलग-अलग होते हैं और दूसरा कार्य पहले के बाद होता है। तो आप देखिए द सन रोज यानी सूर्य उगा, द फॉग डिसअपियर्ड, कुहासा या कोहरा गायब हो गया। तो पहला कार्य क्या हुआ, सूर्य उगा, ठीक है, सूर्य निकला और कोहरा जो है वो गायब हो गया, ठीक है। तो यहाँ दो सब्जेक्ट है, एक सन है दूसरा फॉग है, और पहला कार्य दूसरे के मतलब दूसरा कार्य जो है ये पहले के बाद हो रहा है। तो आप यहाँ लिखोगे पहले का सब्जेक्ट लोगे द सन, इसके बाद हैविंग प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म, तो हैविंग और रोज का हो जाएगा राइजन, फिर दूसरा वैसे वैसे द फॉग डिसअपियर्ड, सूर्य उगने पर कुहासा गायब हो गया। कितना Simple है। द जॉब वाज कंप्लीटेड, काम पूरा हो गया था। ही वेंट ऑन लीव, वह छुट्टी पर चला गया। देखिए ये वाला सेंटेंस जो है हमारा किसमें है, द जॉब वाज कंप्लीटेड, ये पैसिव में है। तो फिर आप यहाँ क्या करोगे, the job having been completed लिखोगे, क्योंकि हैविंग के साथ बीन लगाओगे, यहाँ लिखा हुआ है पैसिव में, तो द जॉब सब्जेक्ट, फिर हैविंग बीन कंप्लीटेड और next he went on leave, काम पूरा होने पर वह छुट्टी पर चला गया। देखिए कितना Simple कॉन्सेप्ट है, बहुत इंटरेस्ट आ रहा होगा। तीसरा है यूजिंग नाउन और फ्रेज इन अपोजिशन। क्या होता है, पहले सेंटेंस में जो नाउन दी गई है दूसरे में उसकी व्याख्या, उसको एक्सप्लेन किया गया हो या उसकी विशेषता बताई गई, उसकी डिटेल दी हुई हो, तो वही हम एक तरह से इस नाउन या फ्रेज इन अपोजिशन कहते हैं। देखिए कैसे, आई वेंट टू जयपुर, मैं जयपुर गया। Jaipur is the capital of Rajasthan, Jaipur Rajasthan की राजधानी है। तो यहाँ जो नाउन है जयपुर, उसी के बारे में यहाँ बताया गया है, उसी की डिटेल यहाँ बताई गई है।
कैसे आप इन दोनों Simple sentence को मिलाकर के एक Simple सेंटेंस बना दोगे, तो आप लिखोगे आई वेंट टू जयपुर, ठीक है, कॉमा लगा करके, और जयपुर क्या है, the capital of Rajasthan, the capital of Rajasthan, मैं राजस्थान की राजधानी जयपुर गया। तो यहाँ एक सब्जेक्ट है, एक वर्ब है, इसके अलावा बाकी तो ये एक अलग चीज है, यानी उसकी एक्सप्लेन किया गया है। तो अब ये भी क्या बन गया, Simple सेंटेंस बन गया। नेक्स्ट यूजिंग इन्फिनेटिव। इन्फिनेटिव क्या होता है, टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। सामान्यतः हम ऐसे यूज करते हैं, हालांकि बिना टू के भी होता है यूज। देखिए दूसरे सेंटेंस में जब कोई उद्देश्य, पर्पज हो, अनुमान हो, तर्क, निर्णय या कोई कारण परिणाम हो, तब हम इन्फिनेटिव का यूज करके दो Simple सेंटेंस मिलाकर के एक Simple सेंटेंस बनाते हैं। रवि वर्क हार्ड, रवि ने कड़ी मेहनत की। He wanted to get first prize, वह प्रथम पुरस्कार प्राप्त करना चाहता है। ये हमारे दो Simple सेंटेंस है। तो उसने कड़ी मेहनत करने का कारण क्या है, उसका उद्देश्य क्या है, पहला पुरस्कार प्राप्त करना चाहता था। तो आप लिखोगे रवि वर्क हार्ड। अब यहाँ जो है इसको टू गेट फर्स्ट प्राइज ऐसे कैसे, क्योंकि टू और गेट, टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ये क्या है, इन्फिनेटिव। तो फर्स्ट प्राइज, रवि ने प्रथम पुरस्कार पाने के लिए कड़ी मेहनत की। इस प्रकार से आप इसको एक Simple सेंटेंस में बना दोगे। ये सब्जेक्ट और ये उसकी वर्ब, तो एक ही Simple सेंटेंस है ये। नेक्स्ट यूजिंग टू और टू। देखिए ये भी इन्फिनेटिव वाला ही पार्ट है, लेकिन मैंने इसको अलग से दिया है। क्या है, जब पहले सेंटेंस में किसी कार्य के न होने का कारण दिया हो, किसी कार्य के न होने का कारण। देखिए ही इज वेरी फैट, वह बहुत मोटा है, और ही कैन नॉट रन, वह दौड़ नहीं सकता। ठीक है, तो ये दौड़ क्यों नहीं सकता, इसकी वजह से ये पहले इसमें कारण दिया है कि वो मोटा है इसलिए। तो आप टू टू का यूज करें, तो आप लिख दोगे he is too fat to run, वह इतना मोटा है कि दौड़ नहीं सकता। तो इस प्रकार आप इनका यूज कर सकते हैं। यूजिंग प्रीपोजिशन विथ नाउन और जेरेंड, नाउन और जेरेंड के साथ प्रीपोजिशन का यूज करके भी आप क्या बना सकते हो, दो या दो से अधिक Simple सेंटेंस को मिलाकर के एक Simple सेंटेंस बना सकते हो। जेरेंड भी क्या होता है, वर्ब प्लस आईएनजी। अब देखिए Ravi bought a mobile, Ravi ने एक मोबाइल खरीदा। He paid rupees fifteen thousand for it, उसने उसके पंद्रह हजार रुपए चुकाए। ठीक है, तो अब देखिए कैसे आप यूज करोगे। यहां आप ऐसे बना सकते हो कि Ravi paid rupees fifteen thousand for a mobile, Ravi ने एक मोबाइल के लिए पंद्रह हजार रुपए चुकाए। तो आप यहाँ फॉर का यूज किया आपने, ये प्रीपोजिशन है और ये मोबाइल या नाउन है, तो नाउन से पहले आपने प्रीपोजिशन का यूज कर लिया। इस प्रकार से आप ये दोनों सेंटेंस को मिला करके एक Simple सेंटेंस बना सकते हो। दूसरा तरीका ये कि आप जेरेंड का भी यूज कर सकते हो। देखिए कैसे, ये जो एक वर्ब है इसको आप किसमें कन्वर्ट कर दोगे, जेरेंड में। तो वर्ब को जेरेंड में यानी वर्ब प्लस आईएनजी। आप ऐसे भी लिख सकते हो, Ravi paid rupees fifteen thousand for buying a mobile. तो ये क्या हो गया, जेरेंड, और इससे पहले हमने यूज किया फॉर, जो क्या है, प्रीपोजिशन है। तो रवि ने एक मोबाइल खरीदने के लिए पंद्रह हजार रुपए चुकाए। तो इस प्रकार आप नाउन और जेरेंड के पहले आप किसका, प्रीपोजिशन का यूज करके भी Simple सेंटेंस बना सकते हो। नेक्स्ट है यूजिंग एडवर्ब और एडवर्ब फ्रेज का यूज करके। देखिए एडवर्ब या एडवर्ब फ्रेज, जिसे हम एडवर्ब फ्रेज को हम एडवर्बियल फ्रेज भी कहते हैं। The teacher taught the lesson, अध्यापक ने पाठ पढ़ाया। He taught it in a hurry, उसने इसे जल्दी में पढ़ाया। यानी अध्यापक ने एक पाठ पढ़ाया लेकिन उसको कहीं जल्दी थी तो उसने जल्दी में उसको पढ़ाया। अब आप एडवर्ब या एडवर्ब फ्रेज का यूज करके एक Simple सेंटेंस बनाइए। देखिए कैसे, the teacher taught the lesson in a hurry, आप एक तो ये भी बना सकते हैं, और दूसरा हो सकता है the teacher taught the lesson hurriedly. देखिए आपके सामने मैंने दो सेंटेंस बना दिए, क्लियर है। अब इसको समझिए, अगर आप ऐसे बनाते the teacher taught the lesson hurriedly, तो हरीडली क्या है, एक एडवर्ब है, एक सिंगल वर्ड है, ठीक है। अध्यापक ने जल्दी से पाठ पढ़ा, इसका मतलब यही है जल्दी से जल्दी जल्दी में पढ़ा दिया। लेकिन अगर आप ऐसे बनाते the teacher taught the lesson in a hurry, तो इन ए हरी ये क्या है, ये भी एक एडवर्ब ही है, ये भी एक एडवर्ब ही है, यहाँ भी एक वर्ब को ही क्वालिफाई कर रहा है। एडवर्ब का काम क्या होता है, वर्ब को क्वालिफाई करना। कैसे पढ़ाया, जल्दी में। लेकिन यहाँ देखिए एक से ज्यादा वर्ड है, ये एडवर्ब जो है ये एक से ज्यादा वर्ड में, इसलिए इसको हम कहते हैं एडवर्बियल या एडवर्ब फ्रेज भी इसे कहा जाता है। तो आप ऐसे बना सकते हो, ऐसे बना सकते हो, क्लियर है। नेक्स्ट है सिंथेसिस ऑफ compound सेंटेंस। अब देखिए ये जानिए compound सेंटेंस क्या होते हैं। Compound सेंटेंस क्या होते हैं, जिसमें दो या दो से अधिक प्रिंसिपल क्लॉज हो, और ये जो प्रिंसिपल क्लॉज होती है ये कोऑर्डिनेट कंजक्शन से जुड़ी होती है। यदि प्रिंसिपल क्लॉज है कोऑर्डिनेट कंजक्शन से जुड़ी हुई है तो हमारा वो सेंटेंस कहलाता है compound सेंटेंस। क्लियर है। अब ये हमारी जो है कोऑर्डिनेट कंजक्शन है, जिनके बारे में मैंने बार-बार बताया है, कई बार बताया है, और जब हम एक-एक लेंगे तब भी मैं इनको बताऊंगा कि जब मान लीजिए दो प्रिंसिपल क्लॉज इनसे जुड़ी हुई हो तो समझ लीजिए कि वो सेंटेंस हमारा compound सेंटेंस होगा। यहाँ पे भी मैंने लिखे हुए हैं, ये कोऑर्डिनेट कंजक्शन चार प्रकार के होते हैं और इनसे जुड़ने के बाद जो क्लॉज बनती है वो हमारी कहलाएगी कोऑर्डिनेट क्लॉज, ठीक है, वो हमारी कोऑर्डिनेट क्लॉज कहलाएगी। और कोऑर्डिनेट क्लॉज से जुड़ा हुआ जो सेंटेंस है वो हमारा कहलाता है compound सेंटेंस। क्लियर है।
चलिए तो अब हम देखते हैं कि कोऑर्डिनेट कंजक्शन का यूज करते हुए कैसे दो Simple सेंटेंस को मिलाकर के हम एक compound सेंटेंस बनाएंगे। कोऑर्डिनेट कंजक्शन की मैंने चार कैटेगरी आपको अभी बताई, उनमें से एक है कम्युलेटिव कंजक्शन, यानी संयोजक जो जोड़ने का कार्य करते हैं। And, both and, as well as, not only, but also. सबसे पहले लेते हैं एंड। देखिए आई वॉच टीवी, मैंने टीवी देखा, ही प्लेड क्रिकेट, उसने क्रिकेट खेला। ये दोनों Simple सेंटेंस है। देखिए एक सब्जेक्ट एक फाइनाइट वर्ब है, एक सब्जेक्ट एक फाइनाइट वर्ब है और इनका कंप्लीट सेंस दे रहा है, इसलिए ये क्या है, Simple सेंटेंस है। अब इनको मिला दो एंड से, तो I watch TV and he played cricket. अब देखिए एक क्लॉज हमारी ये है, इसमें एक सब्जेक्ट है, एक फाइनाइट वर्ब है, एक सब्जेक्ट है, एक फाइनाइट वर्ब है, लेकिन ये जो क्लॉज है ना ये एंड से जुड़ी हुई है और एंड क्या है, कोऑर्डिनेट कंजक्शन है, इसलिए क्लॉज हमारी कहलाई कोऑर्डिनेट क्लॉज। अब देखिए कोऑर्डिनेट क्लॉज भी अपने आप में इंडिपेंडेंट होती है, इसे भी हम प्रिंसिपल क्लॉज कहते हैं। जैसे ही प्लेड क्रिकेट, उसने क्रिकेट खेला, और ये जो है प्रिंसिपल क्लॉज है जो किसी कंजक्शन से नहीं जुड़ी होती। तो आई वॉच टीवी कहने का मतलब इसके पहले कोई कंजक्शन नहीं होता, तो आई वॉच टीवी यानी मैंने टीवी देखा, तो ये भी अपने आप में इंडिपेंडेंट है और ये भी इंडिपेंडेंट है। तो कैसे हम पहचाने compound सेंटेंस है? जब दो प्रिंसिपल क्लॉज आपस में एक कोऑर्डिनेट कंजक्शन से जुड़ी हो तो वो सेंटेंस हमारा compound कहलाएगा। तो ये इसलिए compound कहलाएगा, ये दोनों प्रिंसिपल क्लॉज है और एंड से जुड़ी हुई जो कि कोऑर्डिनेट कंजक्शन है। क्लियर है? मैंने टीवी देखा और उसने क्रिकेट खेला। नेक्स्ट बोथ एंड का, रानी इज ब्यूटीफुल और रानी इज इंटेलिजेंट, रानी सुंदर है, रानी बुद्धिमान है। आप बोथ एंड का यूज करके compound सेंटेंस बना सकते हो कि Rani is both beautiful and intelligent, Rani सुंदर और बुद्धिमान दोनों हैं। As well as, Rani is beautiful as well as intelligent. देखिए ये वही सेंटेंस है, मैंने कहा ना कि इनमें सब्जेक्ट वर्ब छुपी हुई रहती है। Rani is beautiful as well as Rani is intelligent, आप ऐसे लिखते तो सब्जेक्ट भी और फाइनाइट वर्ब भी है। रानी सुंदर होने के अलावा या साथ साथ वह बुद्धिमान भी है। Next not only but also, Rani is not only beautiful but also intelligent, Rani न केवल सुंदर है बल्कि बुद्धिमान भी है। इस प्रकार से आप कम्युलेटिव कंजक्शन का यानी कोऑर्डिनेट कंजक्शन का यूज करके आप compound सेंटेंस बना सकते हैं। बस ध्यान रखिएगा कि ये कंजक्शन जो है कोऑर्डिनेट है, अगर इनसे कोई जुड़ा हुआ है, इनसे जो दो Simple सेंटेंस जुड़े हुए तो वो compound सेंटेंस होगा। नेक्स्ट है एडवर्सेटिव कंजक्शन यानी विरोधक, जो विरोध करते हैं, जो विपरीत करते हैं, जैसे but still, yet, however, nevertheless, only, while, whereas.
सबसे पहले लेते हैं बट। बट का मतलब होता है लेकिन, परंतु, किंतु। She is beautiful, she is not intelligent. अब देखिए वह सुंदर है, वह बुद्धिमान नहीं है। तो अब ये देखिए दोनों एक दूसरे के, मतलब हम यूं कह सकते हैं कि विरोध में करना हो तो हमें बट का यूज करना पड़ेगा, इनमें से किसी कंजक्शन का यूज करना पड़ेगा। तो देखिए she is beautiful but she is not intelligent, वह सुंदर है लेकिन बुद्धिमान नहीं है। तो वह सुंदर है लेकिन बुद्धिमान नहीं है, बट का यूज किया क्या है, कोऑर्डिनेट कंजक्शन है, इसकी वजह से क्लॉज हो गई कोऑर्डिनेट क्लॉज। तो ये कोऑर्डिनेट होने की वजह से ये पूरा हमारा सेंटेंस हो गया compound sentence. Yet still however nevertheless, इनका मतलब होता है फिर भी तो भी। She work hard she failed, उसने कड़ी मेहनत की वह असफल हो गई। तो देखिए विरोध हुआ ना, मेहनत की कड़ी, फेल हो गई, फिर भी फेल हो गई। तो फिर आप एडवर्सेटिव कंजक्शन है इनका यूज करोगे, जैसे she work hard yet still however nevertheless, कुछ भी यूज करो, शी फेल्ड, उसने कड़ी मेहनत की फिर भी वह असफल हो गई, वह फेल हो गई। नेक्स्ट इसी में देखते हैं हम वाइल और वेयरेज, इनका मतलब होता है जबकि। देखिए कब हम वाइल और वेयरेज का यूज करें। शी वाज प्लेइंग, वह खेल रही थी, ही वाज रीडिंग, वह पढ़ रहा था, जब दो कार्य एक साथ हो रहे हो तो she was playing while he was reading, वह खेल रही थी जबकि वह पढ़ रहा था। ओनली का मतलब भी लेकिन परंतु होता है, यहाँ हम बट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं ओनली के स्थान पर कंजक्शन के रूप में। तो शी वाज ऑल राइट, वह ठीक थी, शी वाज फटीग्ड, वह थकी हुई थी। तो she was all right only she was fatigued, वह ठीक थी लेकिन वह थकी हुई थी। हम यहाँ ओनली के स्थान पे बट का भी यूज कर सकते हैं। तीसरा है इलेटिव कंजक्शन, यानी जो परिणाम और कारण को बताते हैं। इसमें यहाँ सो, देयरफॉर, हेंस, कंसिक्वेंसली, ये इसलिए, इस कारण या अतएव इस सेंस में यूज किया जाता है। फॉर का यूज क्योंकि यानी कारण के लिए यूज किया जाता है। तो ये परिणाम बताते हैं और ये फॉर जो है कारण बताता है। देखिए ही इज वीक, वह कमजोर है, ही कांट रन, वह दौड़ नहीं सकता। तो देखिए इनको दोनों को हम मिला देते हैं, दोनों Simple सेंटेंस है, compound सेंटेंस बना, बना देंगे। तो वो दौड़, इसलिए वह दौड़ नहीं सकता है ना, वह कमजोर है। तो अब आप देखिए ही इज वीक, वह कमजोर है, तो उसका परिणाम क्या है कि ही कांट रन, वह दौड़ नहीं सकता। तो परिणाम के लिए आप इनमें से कोई सा भी एक कोऑर्डिनेट कंजक्शन का यूज कर दो तो ये सेंटेंस बन जाएगा हमारा compound सेंटेंस। वह कमजोर है इसलिए वह दौड़ नहीं सकता। अब देखिए फॉर का मतलब क्योंकि, आई कैन नॉट सी, मैं नहीं देख नहीं सकता, इट इज वेरी डार्क, बहुत अंधेरा है। तो यहाँ पे देखिए I can not see for it is very dark, मैं देख नहीं सकता क्योंकि बहुत अंधेरा है। तो देख नहीं सकने का कारण क्या है, अंधेरा है, तो हमने कारण के लिए यहाँ फॉर का यूज किया, कंजक्शन का, कोऑर्डिनेट कंजक्शन है, तो ये सेंटेंस हमारा हो गया compound सेंटेंस।
नेक्स्ट, अल्टरनेटिव कंजक्शन यानी वैकल्पिक जो विकल्प हमें देते हैं, जैसे और, एल्स, अदरवाइज, आइदर और और नाइदर नॉर। और का मतलब अथवा नहीं तो, एल्स का मतलब भी अन्यथा, अदरवाइज का मतलब नहीं तो वरना, इनका एक दूसरे के स्थान पर यूज किया जा सकता है। कम इन, गो आउट, अंदर आओ बाहर जाओ, दोनों Simple सेंटेंस है। अब आप यहाँ कम इन और गो आउट, अंदर आओ नहीं तो अन्यथा अथवा बाहर जाओ, क्लियर। नेक्स्ट आइदर और, इसका मतलब होता है या तो या, यानी दो में से एक, नाइदर नॉर, ना तो ना, दोनों में से कोई नहीं। Ravi can do it, sorry Rani can do it, Rani इसे कर सकती है, Ravi can do it, Ravi इसे कर सकता है, रानी भी कर सकती है, रवि भी कर सकता है, तो दोनों में से हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं कि कोई एक कर सकता है। तो आइदर रानी और रवि कैन डू इट, या तो रानी या रवि इसे कर सकता है। तो हमने आइदर और का यूज किया। आइदर और हमारा अल्टरनेटिव कंजक्शन है जो कि एक कोऑर्डिनेट कंजक्शन है, तो सेंटेंस हो गया हमारा compound sentence. Rani can not do it और Ravi can not do it, Rani इसे नहीं कर सकती, रवि इसे नहीं कर सकता, दोनों में से कोई नहीं कर सकता, नाइदर नॉर का यूज कर दीजिए। Neither Rani nor Ravi can do it, ना तो रानी और ना रवि इसे कर सकता है। ध्यान रखिएगा नाइदर नॉर अपने आप में एक नेगेटिव वर्ड है, तो यहाँ नॉट लगाने की जरूरत हमें नहीं होती है। देखिए बहुत Simple कॉन्सेप्ट है, बहुत ही मैंने Simple तरीके से आपको समझा दिया कि कैसे आप Simple सेंटेंस से compound सेंटेंस बनाओगे। Next, synthesis of complex sentences. अब हम सबसे पहले ये जान लेते हैं कि आखिर Complex सेंटेंस किस प्रकार का होता है। देखिए Complex सेंटेंस में एक प्रिंसिपल क्लॉज होती है, क्लियर है, एक प्रिंसिपल क्लॉज यानी जो इंडिपेंडेंट होती है, दूसरी होती है एक या एक से अधिक, कम से कम एक सबऑर्डिनेट क्लॉज, इनसे मिलकर के Complex सेंटेंस बनता है। अब हम सभी जानते हैं कि सबऑर्डिनेट क्लॉज जो है प्रिंसिपल क्लॉज के साथ सबऑर्डिनेट कंजक्शन से जुड़ी होती है। कहने का मतलब सबऑर्डिनेट कंजक्शन से शुरू होने वाली क्लॉज हमारी सबऑर्डिनेट क्लॉज कहलाएगी और उसके साथ एक प्रिंसिपल क्लॉज होगी, तो वो हमारा सेंटेंस कहलाएगा Complex सेंटेंस। अब देखिए Complex सेंटेंस तीन प्रकार से बनाए जाते हैं, क्योंकि सबऑर्डिनेट क्लॉज तीन प्रकार की होती है, एक नाउन, एक एडजेक्टिव और एडवर्ब। इन पर हम डिस्कस करेंगे, डिटेल में देखेंगे। तो सबसे पहले तो आप ये देख लीजिए कि आखिर सबऑर्डिनेट कंजक्शन कौन से होते हैं। मैंने कई बार बताया, हर वीडियो में बताया इनको, आप एक बार देख ले। यदि इनसे शुरू हुआ है कोई सेंटेंस या सेंटेंस का कोई भाग, तो समझ लीजिए कि वो हमारा सबऑर्डिनेट क्लॉज होगा। क्लियर है, क्योंकि ये सबऑर्डिनेट कंजक्शन है इसलिए।
अब हम शुरुआत करते हैं by using noun clause. Noun clause का यूज करके हम कैसे Complex सेंटेंस बनाएंगे। देखिए noun क्लॉज क्या है, एक सबऑर्डिनेट क्लॉज है जो सेंटेंस में नाउन का कार्य करेगी, ठीक है। और पहचान क्या है, मेन वर्ब से अगर वाट लगाकर आप प्रश्न करते हो तो इसका आंसर आपको आ जाता है। क्लियर। noun क्लॉज के लिए ये जो है हमारे ये सबऑर्डिनेट कंजक्शन है जिनका हम यूज करते हैं। ध्यान रखिएगा noun क्लॉज से जो ये सबऑर्डिनेट कंजक्शन जुड़े होते हैं इनका मीनिंग कैसे शुरू होता है, जैसे हूं यानी कौन, वेयर यानी कहां, इस प्रकार से इनका यूज किया जाता है। चलिए अब हम देखते हैं कि noun क्लॉज का यूज करके किस प्रकार से हम Complex सेंटेंस बनाते हैं। इस एग्जाम्पल को समझिए। I don't know, मुझे पता नहीं, हु इज सी, वह कौन है। देखिए एक चीज आप समझिए, जब इस तरह के दो Simple सेंटेंस में एक असर्टिव, इंपेरेटिव या इंट्रोगेटिव हो और दूसरा सेंटेंस हमारा इंट्रोगेटिव हो, तो जो दूसरा सेंटेंस हमारा इंट्रोगेटिव है Complex बनाते समय उसको हम असर्टिव बना देंगे, ठीक है। जैसे I don't know who she is, तो यहाँ हु है तो ये तो हमारा सबऑर्डिनेट कंजक्शन हो जाएगा, क्लियर है। और ये जो इंट्रोगेटिव था इसको असर्टिव बना देंगे, पहले सब्जेक्ट और फिर वर्ब, ठीक है। अब देखिए कैसे पता चला ये noun क्लॉज है। I don't know, मैं नहीं जानता, तो यहाँ वर्ब से प्रश्न कीजिए क्या, वाट लगाकर क्या नहीं जानते, हु शी इज, कि वह कौन है। तो ये हमारा हो गया noun क्लॉज, जो कि क्या है, एक सबऑर्डिनेट क्लॉज होता है, और ये हमारी है प्रिंसिपल क्लॉज। तो एक प्रिंसिपल क्लॉज और एक सबऑर्डिनेट क्लॉज, तो हमारा सेंटेंस कौन सा हो गया, ये Complex हो गया। मैं नहीं जानता वह कौन है, और कोऑर्डिनेट कंजक्शन से भी जुड़ा हुआ है, clear. Next, someone stole my mobile, किसी ने मेरा मोबाइल चुराया। I don't know him, मैं उसे नहीं जानता। देखिए कैसे बनाओगे, तो I don't know, मैं नहीं जानता, क्या नहीं जानता कि हु स्टोल माय मोबाइल, मैं नहीं जानता कि मेरा मोबाइल किसने चुराया। तो आप यहाँ हु का यूज करें, सबऑर्डिनेट कंजक्शन का, तो ये क्लॉज हमारी हो जाएगी noun clause. Next, by using adjective clause. देखिए एडजेक्टिव क्लॉज का यूज करके भी हम Complex सेंटेंस बनाते हैं। एडजेक्टिव क्लॉज क्या है, वह क्लॉज जो सेंटेंस में एडजेक्टिव का कार्य करती है। अब ये बात फिक्स हो गई आपके दिमाग में, अगर एडजेक्टिव का कार्य कर रही है तो उससे पहले कोई नाउन होगी, प्रोनाउन होगा, क्योंकि उसकी वो विशेषता बताएगा। और एडजेक्टिव क्लॉज हमेशा रिलेटिव प्रोनाउन या एडवर्ब से शुरू होती है, जो ये है, ठीक है। इनका मीनिंग जैसे शुरू होता है। देखिए मैंने बताया था noun क्लॉज जो शुरुआत होती है उनका मीनिंग कैसे शुरू होता है, वर्ड यही होते हैं, इनका जो है जैसे शुरू, जैसे हूं यानी जो या जिसे, इस प्रकार से। देखिए अब हम देखते हैं किस प्रकार से एडजेक्टिव क्लॉज का यूज करके हम Complex सेंटेंस बनाएंगे। I met my friend, मैं अपने दोस्त से मिला। He lives in Jaipur, वह जयपुर में रहता है।
I met my friend who lives in Jaipur, मैं अपने दोस्त से मिला जो जयपुर में रहता है। देखिए एडजेक्टिव क्लॉज में एक चीज ध्यान रखिएगा, ये जो हमारी एडजेक्टिव क्लॉज है इसके पहले जरूर कोई नाउन या प्रोनाउन होगा जिसके बारे में ये विशेषता बताता है। तो यहाँ पे नाउन है आई मेट माय फ्रेंड, मैं अपने दोस्त से मिला जो जयपुर में रहता है, तो इसके बारे में यहाँ बताया जा रहा है, तो इसलिए ये हो गया एडजेक्टिव। लेकिन देखिए ये एडजेक्टिव किसी एक वर्ड में नहीं है, यहाँ पे एक सब्जेक्ट भी है और एक वर्ब भी है, तो ये क्या हो गया हमारा एडजेक्टिव क्लॉज, जिसे हम एक तरह से सबऑर्डिनेट क्लॉज कहते हैं। किससे जुड़ी हुई है? ये रिलेटिव प्रोनाउन हूँ, जिसे हम सबऑर्डिनेट कंजक्शन भी कहते हैं। अब ये प्रिंसिपल क्लॉज है और ये सबऑर्डिनेट क्लॉज, तो सेंटेंस कौन सा हो गया? Complex हो गया, जिसमें एक प्रिंसिपल क्लॉज हो, एक सबऑर्डिनेट क्लॉज हो जो सबऑर्डिनेट कंजक्शन से जुड़ी हुई हो। और ये देखिए एडजेक्टिव क्लॉज क्यों है? क्योंकि ये नाउन है, इसकी विशेषता बता रहा है, ठीक है, इसलिए। Next, this is the house, ये घर है या ये वह घर है। ही वाज बॉर्न हियर, उसका यहाँ जन्म हुआ। तो बना दीजिए ना, कैसे बनाओगे? देखिए ये वह घर है जहां उसका जन्म हुआ, आप ऐसे ही तो लिखोगे, तो वेयर का यूज करें। This is the house where she was born, ये वह घर है जहां उसका जन्म हुआ। कुछ शब्दों को हमें हटा देना है क्योंकि हियर का यूज हुआ, हियर के सेंस में तो हमने वेयर का यूज किया यहाँ। Next, by using adverb clause. देखिए एडवर्ब क्लॉज क्या है? एक सबऑर्डिनेट क्लॉज है, इसका यूज करके भी हम Complex सेंटेंस बनाते हैं। तो सबऑर्डिनेट क्लॉज के द्वारा ही तो हम Complex बनाते हैं। तो नाउन, एडजेक्टिव और एडवर्ब ये सभी क्या है? सबऑर्डिनेट क्लॉज है। जो प्रिंसिपल क्लॉज में प्रयुक्त मेनली किसी वर्ब को क्वालिफाई करता है। देखिए एडवर्ब का काम क्या है? किसी वर्ब को क्वालिफाई करना, लेकिन एडजेक्टिव एडवर्ब को भी क्वालिफाई करता है, कभी-कभी पूरे सेंटेंस को भी क्वालिफाई करता है, जो एडवर्ब के समान कार्य करता है। एडवर्ब क्लॉज का यूज तब किया जाता है जब दो सेंटेंस में दिए गए स्टेटमेंट्स में आपस में कोई समय की बात हो, कोई स्थान हो, कोई कंडीशन हो, कोई कंपेरिजन हो, विरोधाभास हो, तो इस सेंस में या और भी कोई हो सकता है, उस सेंस में हम इनका यूज करते हैं। कोई रिजल्ट है, परिणाम है, इस सेंस में किया जाता है। देखिए ये सभी काइंड्स ऑफ एडवर्ब क्लॉज है जिनका हम यूज करते हैं किसमें, Complex सेंटेंस बनाने में। अब एक एक करके हम इनका एग्जाम्पल लेंगे, आपको पूरे डाउट क्लियर हो जाएंगे। सबसे पहले हम लेते हैं एडवर्ब क्लॉज ऑफ टाइम, जो हमें समय के बारे में बताता है, और ये हमारे वो कंजक्शन है जिससे जो है सबऑर्डिनेट क्लॉज शुरू होगी, यानी कि एडवर्ब क्लॉज शुरू होगी। जैसे द पेशेंट हैड डाइड, मरीज मर चुका था, द डॉक्टर कैम, डॉक्टर आया। अब देखिए बहुत Simple है, समय का आप इसमें जो टाइमिंग वाला क्लॉज है यूज कर सकते हो और आप एक Complex सेंटेंस बना सकते हो। कैसे? देखिए डॉक्टर के आने से पहले मरीज मर चुका था, the patient had died before the doctor came. Before क्या है, सबऑर्डिनेट कंजक्शन है जो कि क्या कर रहा है, यहाँ जो है आने से पहले मर चुका था, तो वर्ब को जो है क्वालिफाई कर रहा है ये हमारा पूरा का पूरा, तो ये हो गया हमारा एडवर्ब क्लॉज जो कि एक सबऑर्डिनेट क्लॉज है। तो यहाँ जो वर्ब है उसको क्वालिफाई किया इसने, ये हमारा प्रिंसिपल क्लॉज है। क्लियर है?
Next, adverb clause of place, स्थान के बारे में, you go I shall follow you. तो देखिए कोई सा भी यूज कर सकते हो आप इनमें से सेंस के अनुसार। तो whenever you go I shall follow you, जहां कहीं भी तुम जाओगे मैं तुम्हारे पीछे चलूंगा। पर्पज के लिए we eat we may live, हम खाते हैं हम जी सकते हैं, ये वाले कंजक्शन आपको यूज करते हैं। तो इनका मतलब है ताकि, जिससे हम खाते हैं जिससे हम जी सके। तो we eat so that we may live, हम खाते हैं ताकि हम जी सके। रीजन, कारण के लिए ये सबऑर्डिनेट कंजक्शन यूज किया जाता है, because, as, since, that. She is weak she can't run, वह कमजोर है वह दौड़ नहीं सकती। तो देखिए वह दौड़ नहीं सकती, कारण क्या है, शी इज वीक, तो आप बिकॉज लगा दो, एज सिंस जो भी लगाओ, वह दौड़ नहीं सकती क्योंकि कमजोर है। बन गया सेंटेंस कॉम्प्लेक्स। रिजल्ट के लिए, रिजल्ट के लिए हम इनका यूज करते हैं सो दैट, सच दैट या सो के साथ यूज हम एडजेक्टिव एडवर्ब के साथ करते हैं, सच का यूज नाउन के साथ करते हैं। शी इज वीक, वह कमजोर है, शी कांट रन, वह दौड़ नहीं सकती। तो she is so weak that she can't run, वह इतनी कमजोर है कि दौड़ नहीं सकती। देखिए वीक क्या है या एडजेक्टिव है, इससे पहले हमने सो यूज किया, अगर ये नाउन होता तो हम यहाँ सच का यूज करते। नेक्स्ट है मैनर। मैनर यानी तरीका, कार्य करने का ढंग। इसके लिए एज यानी वैसा जैसा, एज इफ, एज दो जैसा मानो कि, इन सबऑर्डिनेट कंजक्शन का यूज करते हैं। ही विल डू, वह करेगा, यू टेल हिम, तुमने उसे कहा, ठीक है। तो he will do as you tell him, वह वैसा ही करेगा जैसा तुम उसे कहोगे, ठीक है। तो यहाँ एज का यूज किया है, जैसा वैसा या वैसा जैसा इस सेंस में। नेक्स्ट है कंपैरिजन एंड तुलना के लिए हम as as, so as, then इनका यूज करते हैं। She is intelligent, she is beautiful. तो यहाँ पे देखिए वह बुद्धिमान है और वह सुंदर है, तो आप लिखो she is as intelligent as beautiful, वह उतनी बुद्धिमान है जितनी सुंदर है। तो यहाँ पे देखिए ये हाइड हो जाता है जब एक ही हमारा सब्जेक्ट वर्ब होता है, तो आप शी इज यहाँ लिख सकते हो ब्यूटीफुल इस प्रकार से। क्लियर है। नेक्स्ट विरोध, विपरीत या विरोधाभास के लिए हम इन कंजक्शन का यूज करते हैं। दो, आल्दो, यद्यपि, तथापि या इवन इफ, इवन दो, भले ही, हाउएवर, फिर भी, तो भी, इस सेंस में। ही इज पुअर, वह गरीब है, ही इज हैप्पी, वह खुश है। तो though he is poor he is happy, हालांकि यद्यपि वह गरीब है फिर भी तो भी वह खुश है। नेक्स्ट कंडीशन, शर्त के लिए हम इन कंजक्शन का यूज करते हैं।
He work hard, he works hard, वह कठिन मेहनत करता है। He will pass, वह पास करेगा। तो if he works hard he will pass, यदि वह कठिन मेहनत करेगा तो पास होगा। हमने यहाँ इफ का यूज किया, तो इफ से शुरू होने वाली क्लॉज हमारी सबऑर्डिनेट क्लॉज हो गई, जो कि एक एडवर्ब क्लॉज है, ठीक है। तो ये हमारा सेंटेंस बन गया, कौन सा, Complex sentence. देखिए बहुत आसान है, बहुत आसानी से आप इसको सीख सकते हो, समझ सकते हो, बना सकते हो। बहुत Simple तरीके से मैंने इसको समझाने का प्रयास किया। यदि वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक और शेयर आप जरूर करें। यदि चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर ले। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, देखते रहिए आपका अपना चैनल SR JAJORIYA। धन्यवाद।